जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए जूनियर हाई स्कूल सहायक अध्यापक परीक्षा के लिए हिंदी भाषा का बहुत ही महत्वपूर्ण यहाँ पर प्रैक्टिस सेट। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक सबसे पहले पहुंचे। और अपना यहाँ पर हिंदी से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन हिंदी भाषा से, तो यहाँ से स्टार्ट है अपना हिंदी भाषा से संबंधित यहाँ से क्वेश्चन है कि राजस्थानी भाषा और साहित्य लेख पुस्तक के लेखक कौन है। इस पुस्तक के लेखक आपके लिए यहाँ पर बताना है कौन है इसके लेखक। तो आपका यहाँ पर सही आंसर क्या होगा, तो आपका सही आंसर मोतीलाल मेनारिया आपका सही आंसर है। आखिरी में आपके लिए बताना है यहाँ पर कितने क्वेश्चन आपसे सही बने हैं, कमेंट में आप जरूर बताएंगे कि कितने क्वेश्चन आपसे सही बने हैं। और आज जो सेकंड क्वेश्चन यहाँ पर पूछा है, हिंदी की प्रथम महिला आत्मकथा लेखिका कौन है। तो महिला पूछा है आत्मकथा लेखिका कौन है, जानकी देवी बजाज, प्रतिभा अग्रवाल, प्रभा खेतानी या रमणिका गुप्ता। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है बावन का जानकी देवी बजाज आपका सही आंसर यहाँ पर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर तिरपन पूछा है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल की ऐतिहासिक सृष्टि हिंदी कविता संबंधी ज्ञान को संकलित करती है, युग की परिस्थितियों को प्रमुखता प्रदान करती है या परंपरा का महत्व प्रतिष्ठित करती है या आर्थिक परिस्थितियों के संदर्भ में साहित्य की विकास प्रक्रिया को स्पष्ट करती है। तो आपका यहाँ पर जो बी है, युग की परिस्थितियों में प्रमुखता प्रदान करती है, ये आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर चौवन है, कविता कौमुदी के संग्रहकर्ता हैं, तो कौन है इसके संग्रहकर्ता। तो चौवन का सही आंसर आप कमेंट में जरूर बताएं क्या होगा इसका सही आंसर। तो कविता कौमुदी के संग्रहकर्ता पूछा है तो आपका राइट आंसर राम नरेश त्रिपाठी आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका पचपन पूछा है, विद्यापति इनमें से किस रचना के आधार पर मैथिल कोकिल कहलाए, पदावली, कीर्तिलता, कीर्ति पताका या उपरोक्त सभी। तो आपका पचपन का आपका जो सही आंसर है पचपन का वह है आपका पदावली, यानी कि विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर है, बिल्कुल सही, विकल्प नंबर एक राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर छप्पन पूछा है, संदेश रासक किस प्रकार का काव्य है, प्रबंध काव्य है, मुक्तक काव्य है या खंड काव्य है या महाकाव्य है। तो संदेश रासक जो है ये किस प्रकार का काव्य है ये आपको यहाँ पर बताना है। तो छप्पन का आपका बी राइट आंसर होगा, यानी कि ये क्या है, खंड काव्य है, खंड काव्य आपका सही आंसर होगा संदेश रासक। क्वेश्चन नंबर संतावन, चंद्रबरदाई को हिंदी का प्रथम महाकवि किसने माना है, चंद्रबरदाई जी को हिंदी का प्रथम कवि जो माना है चंद्रबरदाई जी को किसने माना है। तो आपका यहाँ पर जो सही आंसर है वह है विकल्प नंबर एक, यानी कि रामचंद्र शुक्ल आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। राम रामचंद्र शुक्ल आपका यहाँ पर सही आंसर है। मीराबाई का मसाल सॉरी, मीराबाई का मलाल किसकी कृति है, ये आपके लिए बताना है। मीराबाई का मलाल ये जो कृति है किसकी कृति है? मीराबाई, चीत स्वामी, नंददास या गोविंद स्वामी। तो आपका यहाँ पर अंठावन का जो सही आंसर है, ये जो कृति है मीराबाई आपका सही आंसर होगा। मीराबाई आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर है आपका उनसठ, अपने पौरुष से हताश जाति के लिए भगवान की शक्ति और करुण की ओर ध्यान ले जाने के अतिरिक्त दूसरा मार्ग ही क्या था? ये कथन कई बार पूछा जा चुका है, तो बताइए कथन किसका है? कई बार ये एग्जाम में पूछा जा चुका क्वेश्चन है और आपका यहाँ पर सही आंसर है उनसठ का रामचंद्र शुक्ल आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही, रामचंद्र शुक्ल आपका राइट आंसर है। साधना के तीन अवयव बताए गए हैं, कर्म, ज्ञान और खालिस्तान। कौन सा है? साधना के तीन अवयव बताए गए हैं, कौन कौन से? कर्म, ज्ञान और कौन सा होगा? तंत्र, भक्ति, मन या वाणी। तो साठ का आपका जो सही आंसर है साठ का वह विकल्प नंबर सी यानी कि भक्ति। कौन कौन बताए गए हैं? तीन अवयव साधना के, कर्म, ज्ञान और भक्ति। क्वेश्चन नंबर इकसठ, राघव चेतन इनमें से किस सूफी काव्य का पात्र है? कौन? राघव चेतन। राघव चेतन बताने बताइए, महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है। मधुमालती, पद्मावत, मृगावती या चंदायन। क्वेश्चन नंबर इकसठ का राइट आंसर बताइए। और राघव चेतन जो है इनमें से किस सूफी काव्य का पात्र है? तो पद्मावत आपका यहाँ पर इकसठ का सी राइट आंसर होगा, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर बासठ है, भाषा निबंधे मति मंजुल मातनोति किस कवि द्वारा रचित श्लोक का अंश है? बताइए, वाल्मीकि, तुलसीदास, कालिदास या जयदेव। क्वेश्चन नंबर बासठ का आपको आंसर बताना है और बासठ का आपका जो सही आंसर है वह है आपका विकल्प नंबर सी यानी कि तुलसीदास आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। तुलसीदास राइट आंसर है, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर तिरसठ है आपका यहाँ पर, निम्नलिखित में से वल्लभाचार्य के शिष्यों के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? असत्य कथन यहाँ पर आपके लिए चयन करना है क्वेश्चन नंबर तिरसठ में। करिए असत्य कथन का चयन। क्वेश्चन नंबर तिरसठ महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है और वल्लभाचार्य के शिष्यों के संबंध में असत्य कथन, तो विकल्प नंबर सी राइट आंसर है तिरसठ का। नंददास चतुर्भुजदास, ये कथन कैसा है? असत्य है। क्वेश्चन नंबर आपका चौंसठ है, विज्ञान गीता के रचयिता कौन है? सुंदरदास है, नरोत्तम दास है, महाराज बीरबल या केशव दास। तो क्वेश्चन नंबर चौंसठ का आपका जो सही आंसर है वह है आपका विकल्प नंबर डी यानी कि केशव दास आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। केशव दास आपका सही आंसर है, बिल्कुल सही, केशव दास राइट आंसर है। अमीय हलाहल मद भरे श्वेत श्याम रतनार किसकी पंक्ति है? सोमनाथ, पद्माकर या रसलीन या बिहारी। अमीय हलाहल मद भरे श्वेत श्याम रतनार, तो आपका सही आंसर है पैंसठ का विकल्प नंबर बी राइट आंसर होगा रसलीन। रसलीन की ये जो पंक्ति है बिल्कुल सही, विकल्प नंबर बी। निम्न में से कौन सा कवि रीति मुक्त नहीं है? नहीं पूछा है आपसे, यहाँ पर बताइए रीति मुक्त नहीं है तो बोधा ठाकुर, आलम सेनापति।
क्वेश्चन नंबर छियासठ है और छियासठ का सही आंसर आप बताइए, कौन सा कवि रीति मुक्त नहीं है? तो आपका यहाँ पर सही आंसर है छियासठ का डी यानी कि सेनापति। सेनापति आपका सही आंसर है। भिखारी दास की रचना यहाँ पर बताना है कौन सी है, काव्य निर्गुण या सॉरी काव्य निर्णय या चिंतामणि, काव्य सिंधु या रस विवेक। तो क्वेश्चन नंबर सड़सठ का सही आंसर आपका यहाँ पर क्या होगा? भिखारी दास की रचना पूछा है तो सड़सठ में आपका राइट आंसर होगा विकल्प नंबर एक काव्य निर्णय। क्वेश्चन नंबर अड़सठ है, इनमें से किसका समय सबसे बाद में है? तो सबसे बाद में किसका समय आता है? केशवदास, घनानंद, रहीम या पद्माकर। तो इनमें से सबसे समय जो है बाद में आता है, सब समय किसका आता है बाद में? तो अड़सठ का डी यानी कि पद्माकर आपका सही आंसर यहाँ पर होगा। क्वेश्चन नंबर उनहत्तर पूछा गया है, ऋतु वर्णन तो इनके ऐसा और किसी श्रृंगारी कवि ने नहीं किया है। ये कथन जो है आचार्य रामचंद्र शुक्ल का है और ये कथन किस कवि के लिए कहा है शुक्ल जी ने, ये आपके लिए यहाँ पर बताना है। बिहारी सेनापति, घनानंद या पद्माकर, तो आपका यहाँ पर सही आंसर है उनहत्तर का विकल्प नंबर सी राइट आंसर होगा, यानी कि सेनापति के लिए एक कथन का है रामचंद्र शुक्ल जी ने। क्वेश्चन नंबर सत्तर, हिंदी जागरण, हिंदी पुनर्जागरण काल किसे कहा जाता है? ये आपका क्वेश्चन नंबर सत्तर है और सत्तर का जो सही आंसर है भाई क्या है? हिंदी पुनर्जागरण काल किसे कहा जाता है? तो सत्तर का सी राइट आंसर है भारतेंदु युग। भारतेंदु युग, युग आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। नूर जहां प्रबंध काव्य की रचयिता कौन है? इसकी रचयिता आपसे पूछा है क्वेश्चन नंबर इकहत्तर में और इकहत्तर का आपका जो सही आंसर होगा भाई क्या होगा बताइए। नूर जहां प्रबंध काव्य की रचयिता पूछा है तो इकहत्तर का राइट आंसर विकल्प नंबर सी गुरु भक्त सिंह आपका यहाँ पर सही आंसर है, गुरु भक्त सिंह राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर बहत्तर पूछा है, पुष्प की अभिलाषा नामक प्रसिद्ध कविता की रचयिता कौन है? ये क्वेश्चन तो कई बार पूछा जा चुका है और बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि पुष्प की अभिलाषा नामक प्रसिद्ध ये कविता है और इसके जो रचयिता है माखनलाल चतुर्वेदी हैं, तो विकल्प नंबर सी राइट आंसर है बहत्तर का सी बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर है आपका यहाँ पर तिहत्तर, दिनकर की प्रसिद्ध काव्य कृति है रश्मि रथी और इसकी कथा वस्तु कहाँ से ली गई है तो बताइए। रश्मि रथी की जो कथा वस्तु है यह कहाँ से ली गई है? ये पूर्णता कल्पित है या रामायण से या भागवत पुराण या महाभारत से? तो तिहत्तर का सही आंसर होगा महाभारत से। तिहत्तर का आपका डी राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर पूछा है, निम्नलिखित में से कौन तार सप्तक का कवि है? धर्मवीर भारती, अज्ञेय, शमशीर बहादुर सिंह या नरेश मेहता। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर का सही आंसर बताना है कि तार सप्तक का कवि है तो है पूछा है आपसे चौहत्तर में, तो सी राइट आंसर है यानी कि अज्ञेय, अज्ञेय आपका सही आंसर है। लघु मानव की अवधारणा किसकी जो है प्रवृत्तिगत विशेषता है? नई कविता की, प्रगतिवाद, दलित विमर्श या छायावाद। तो ये विशेषता जो है किसकी है ये आपके लिए बताना है। तो पचहत्तर का एक राइट आंसर है नई कविता आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर छिहत्तर है, हिंदी में ध्वनियाँ कितने प्रकार की होती हैं? दो, छः, चार, आठ। क्वेश्चन नंबर छिहत्तर का सही आंसर बताइए।
तो जो ध्वनियाँ होती हैं ये हिंदी में कितने प्रकार की होती हैं ये आपके लिए बताना है। तो आपका छिहत्तर का राइट आंसर है, ये दो प्रकार की होती हैं, विकल्प नंबर एक सही आंसर है। ऊष्म व्यंजन कौन सा है? यहाँ पर हा मा ला जा, यहाँ पर ऊष्म व्यंजन बताना है, तो ऊष्म व्यंजन कौन सा है बताइए, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सतहत्तर। और ऊष्म व्यंजन की बात की गई है तो यहाँ पर हा आपका राइट आंसर है, हाँ सही आंसर है, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर पूछा है, राम अयोध्या के राजा थे में कौन सा चिन्ह युक्त है? यहाँ पर कौन सा चिन्ह युक्त है ये आपके लिए बताना है। तो क्वेश्चन नंबर अठहत्तर का सही आंसर सभी के लिए पता है, बहुत ही सरल क्वेश्चन है, पूर्ण विराम। कौन सा चिन्ह ये आपका यहाँ पर प्रयुक्त हुआ है? ए पूर्ण विराम आपका सही आंसर है, बिल्कुल सही। निम्न में से शुद्ध शब्द बतलाइए, तो उज्ज्वलन, उज्ज्वलन किस किस प्रकार लिखते हैं यहाँ पर क्वेश्चन नंबर उन्यासी में आपके लिए बताना है। तो उन्यासी का राइट आंसर है उज्ज्वल, उज्ज्वलन। उज्ज्वलन जो लिखते हैं इसमें आपका जो है जो जा रहता है ये दो बार आधा आधा उज्ज्वलन इस प्रकार लिखा जाता है, विकल्प नंबर एक राइट आंसर होगा। वर्तनी की दृष्टि से यहाँ पर कौन सा शब्द सही है? तो यहाँ पर आपके लिए बताना है स्वतंत्र, स्वतंत्र शब्द आपके लिए बताना है, वर्तनी की दृष्टि से कौन सा सही होगा। अस्सी का सही आंसर, तो अस्सी का आपका स्वतंत्र आपका यहाँ पर जो राइट आंसर है यहाँ पर वह है आपका विकल्प नंबर बी राइट आंसर है। शुद्ध शब्द यहाँ पर शुद्ध शब्द रूप है कौन सा है यहाँ पर बताइए। क्वेश्चन नंबर इक्यासी में क्या होगा, इक्यासी का राइट आंसर। चार विकल्प दिए गए हैं, क्वेश्चन नंबर इक्यासी है शुद्ध शब्द रूप है, तो बिल्कुल सही आपका आंसर होगा, क्या होगा, दुर्निवार। दुर्निवार आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। मना की भाववाचक संज्ञा क्या है? मना की भाववाचक संज्ञा होगी मनाही, मानस, मनसा या मन। क्वेश्चन नंबर बयासी है और बयासी का आपका जो सही आंसर है वह है आपका विकल्प नंबर एक यानी कि मनाही। गाय कौन सी संज्ञा है? ये व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, भाववाचक या द्रव्यवाचक। गाय बताना है, गाय में जो है गाय कौन सी संज्ञा है ये आपके लिए बताना है, तो आपका राइट आंसर है तिरासी का गाय में जातिवाचक आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर है आपका यहाँ पर चौरासी, सर्वनाम के कुल कितने भेद होते हैं? चौरासी में आपके लिए बताना है। सर्वनाम के कुल कितने भेद होते हैं ये पूछा है, तो आपका सही आंसर होगा इसके छह भेद होते हैं सर्वनाम के। कितने भेद होते हैं? छह। मैं जा रहा हूँ, खालिस्तान चिंता मत करना, अपनी, मेरी, अपन की या मुझ की। मैं जा रहा हूँ, खालिस्तान की चिंता मत करना, किसकी नहीं करना, तो आपका यहाँ पर राइट आंसर है पचासी का विकल्प नंबर सी यानी कि मेरी। मैं जा रहा हूँ, मेरी चिंता मत करना, यहाँ पर मेरी राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर है आपका छियासी कि बेताल पचीसी के किस विशेषण का उदाहरण है? अपूर्ण संख्यावाचक, क्रमवाचक या पूर्ण संख्यावाचक या समुदायवाचक। तो बेताल पचीसी जो है किस विशेषण का उदाहरण है? तो छियासी का सही आंसर होगा आपका विकल्प नंबर यहाँ पर डी यानी कि क्या होगा राइट आंसर, समुदायवाचक आपका सही आंसर होगा। बिल्कुल सही, समुदायवाचक आपका राइट आंसर है।
क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर सतासी पूछा गया है, दुबई कितना सुंदर देश है, रेखांकित पद खालिस्तान है। ये क्या है, ये आपके लिए यहाँ पर बताना है। क्वेश्चन नंबर सतासी है और सतासी का राइट आंसर क्या होगा? दुबई कितना सुंदर देश है, रेखांकित पद जो है खालिस्तान है, तो विधेय विशेषण आपका सही आंसर होगा, विधेय विशेषण। क्वेश्चन नंबर है आपका अट्ठासी, क्या पूछा है क्वेश्चन नंबर अट्ठासी की रचना की दृष्टि से क्रिया के भेद होते हैं तीन या चार या दो या पाँच। तो क्वेश्चन नंबर है आपका अट्ठासी और अट्ठासी का जो सही आंसर है वह होगा आपका सही आंसर। यहाँ पर रचना की दृष्टि से क्रिया के जो भेद होते हैं वह कितने होते हैं, आपके होते हैं दो। तो विकल्प नंबर बी आपका सही आंसर। धातु कहते हैं, धातु कहते हैं, धातु किसे कहते हैं ये आपके लिए यहाँ पर बताना है। धातु किसे कहते हैं, चार विकल्प दिए गए हैं, बताइए। महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया है। तो नवासी का सही आंसर होगा आपका विकल्प नंबर एक, क्रिया के मूल रूप को, क्रिया के मूल रूप को राइट आंसर होगा। निम्न में अवयव है, नब्बे का राइट आंसर भारत, आ है, श्याम, दक्षिण। अवयव बताना है तो अवयव किसमें है ये आपके लिए बताना है, बताइए क्या होगा यहाँ पर राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर नब्बे और सही आंसर होगा सी, यानी कि आ है, आहे में है अवयव, विकल्प नंबर आपका यहाँ पर सी राइट आंसर है। माँ सुबह नाश्ता बनाती हैं, इनमें कौन सा क्रिया विशेषण है? कला, कालवाचक, परिमाणवाचक, स्थानवाचक, रीतिवाचक। क्वेश्चन नंबर है आपका 91, 91 का राइट आंसर आपके लिए यहाँ पर बताना है और 91 का जो सही आंसर है आपका वह विकल्प नंबर कालवाचक एक राइट आंसर है, विकल्प नंबर एक सही आंसर है, बिल्कुल सही कालवाचक। निम्नलिखित में से पुल्लिंग शब्द छांटिए, यहाँ पर पुल्लिंग शब्द कौन सा है? चाहत, मेहनत, रंगत या आहार। पुल्लिंग शब्द का चयन करना है आपके लिए यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर है 92 और 92 का जो सही आंसर है बानवे का विकल्प नंबर डी, यानी कि आहार आपका यहाँ पर एक कैसा शब्द है पुल्लिंग। क्वेश्चन नंबर है आपका यहाँ पर तिरानवे, शब्द के जिस रूप से एक ही वस्तु का बोध हो उसे खालिस्तान कहते हैं। शब्द के जिस रूप से एक ही शब्द सॉरी एक ही वस्तु का बोध हो उसे कहते हैं वचन, अनेक वचन, एक वचन या बहुवचन। तो तिरानवे का राइट आंसर है उसको कहते हैं एक वचन, क्योंकि शब्द के जिस रूप से एक ही वस्तु का बोध हो उसे एक वचन कहते हैं। क्वेश्चन नंबर है आपका यहाँ पर चौरानवे, वह आई हो तो मेरी चिट्ठी उसे दे देना, कौन सा काल है? वह आई हो तो मेरी चिट्ठी उसे दे देना, कौन सा काल है? चौरानवे में आपके लिए काल का यहाँ काल बताना है कौन सा काल है, यानी कि बताइए। क्वेश्चन नंबर है चौरानवे और राइट आंसर है आपका संभाव्य वर्तमान, संभाव्य वर्तमान काल है। तो विकल्प नंबर बी राइट आंसर। वृक्षों से पत्ते झड़ते हैं में कौन सा कारक है? कर्ता, अपादान या संप्रदान या अधिकरण। तो वृक्षों से पत्ते झड़ते हैं में कौन सा कारक है? तो पंचानवे का जो सही आंसर है आपका सी राइट आंसर है, यानी कि अपादान। क्वेश्चन नंबर है आपका यहाँ पर छियानवे, उसने टेढ़ी चाल चली, वाक्य में कौन सा कारक है? इसमें आपके लिए कारक का चयन करना है, कौन सा कारक होगा इसमें।
उसने टेढ़ी चाल चली में कारक कौन सा है? तो आपका छियानवे का विकल्प नंबर डी यानी कि कर्ता, कर्ता कारक है, विकल्प नंबर डी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है अंगीठी का तत्सम है। अंगीठी के तत्सम बताना है आपके लिए, तो यहाँ पर है आपका क्वेश्चन नंबर संतानवे और इसका जो सही आंसर है संतानवे का विकल्प नंबर आपका सही आंसर होगा अग्निष्टिका आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर है आपका यहाँ पर अंठानवे, तद्भव शब्द का चयन कीजिए। अंठानवे में तद्भव शब्द का चयन करना है। सुर, गति, निडर या कमल, तो ये आपके यहाँ पर चार विकल्प हैं और तद्भव पूछा है तो तद्भव में आपका हो जाएगा यहाँ पर अंठानवे में निडर। निडर ये जो है तद्भव शब्द है। उपसर्ग से संबंधित सूत्र है तो उपसर्ग से संबंधित सूत्र कौन सा है? निन्यानवे का सही आंसर बताना है, कौन सा है उपसर्ग से संबंधित सूत्र? तो आपका राइट आंसर है, क्या होगा राइट आंसर? प्रादह, प्रादह आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर एक। क्वेश्चन नंबर आपका सौ पूछा, वैज्ञानिक शब्द में प्रत्यय लगा है तो बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर है अपना यहाँ पर सौ और सौ का सही आंसर, वैज्ञानिक शब्द में प्रत्यय लगा है तो कौन सा प्रत्यय लगा है? तो आपका राइट आंसर है सौ का विकल्प नंबर यहाँ पर बी यानी कि एक, वैज्ञानिक, वैज्ञानिक में एक प्रत्यय लगा है। क्वेश्चन नंबर है आपका एक सौ एक, आविर्भाव का विपरीतार्थक शब्द निम्नलिखित विकल्पों में से छांटिए, कौन सा होगा आविर्भाव का विपरीतार्थक शब्द? तो 101 का राइट आंसर है सी यानी कि तिरोभाव, तिरोभाव आपका सही आंसर होगा। गुण शब्द का विलोम क्या होगा? गुण का दोष, गुण या ग्रस्त, ग्रस्त या गुणा। तो 102 का राइट आंसर बहुत ही सरल क्वेश्चन है, गुण का दोष विलोम राइट आंसर। आकाश का पर्यायवाची शब्द नहीं पूछा है, देखिए नहीं में आपको बताना है कौन सा नहीं होगा आकाश का पर्यायवाची, तो आपका सही आंसर है क्वेश्चन नंबर 103 का विकल्प नंबर सी यानी कि अंबर, अंबर आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर 104 पूछा है, दिए गए विकल्पों में से कौन सा विकल्प दूध का पर्याय नहीं है? तो दुग्ध, गोरस, पेय या अमीय। तो आपका राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर 104 का सही आंसर बताना है, तो 104 का सही आंसर है आपका अमीय, अमीय जो है दूध का पर्याय नहीं है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर 105 पूछा है, अंबर का अर्थ आकाश होता है, अंबर का अन्य अर्थ खालिस्तान भी होता है, क्या होता है बताइए? वस्त्र होता है, सूर्य या स्वर्ण या मोक्ष। देखिए अंबर का अर्थ होता है आकाश और अंबर का अन्य अर्थ क्या होगा? तो 105 का राइट आंसर है विकल्प नंबर एक यानी कि वस्त्र। क्वेश्चन नंबर 106, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पानी की जगह है प्रयुक्त नहीं किया जा सकता है? तो पानी की जगह जो प्रयुक्त नहीं किया जा सकता है वो शब्द का चयन करना है, तो 106 का पंख है, पंख आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही विकल्प नंबर बी राइट आंसर। सही अर्थ वाला शब्द युग्म कौन सा है? सही अर्थ वाला शब्द युग्म बताना है क्वेश्चन नंबर 107 में, तो 107 का आपका जो सही आंसर है वह क्या होगा राइट आंसर? सही अर्थ वाला शब्द युग्म कौन सा है? तो क्वेश्चन नंबर 107 का विकल्प नंबर आकर, आकार, खान, आकृति, ये जो है आपका सही आंसर होगा।
क्वेश्चन नंबर 108 पूछा है, अब्ज का अर्थ कमल होता है परंतु इसके समरूपी शब्द अब्द का अर्थ खालिस्तान होता है। तो अब्द का अर्थ बताना है क्या होता है। देखिए अब्ज का अर्थ कमल होता है परंतु इसके समरूपी शब्द है अब्द और इसका अर्थ होता है, तो 108 का राइट आंसर है सी यानी कि बादल। बादल आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 109 है कि अल्पहारी शब्द के लिए उचित वाक्यांश छांटिए। अल्पहारी के लिए उचित वाक्यांश छांटना है तो 109 का सही आंसर है आपका जो कम खाता हो, जो कम खाता हो, विकल्प नंबर आपका डी राइट आंसर यहाँ पर होगा। क्वेश्चन नंबर 110 पूछा है, पीछे पीछे चलने वाला वाक्यांश के लिए एक शब्द है, बताइए। क्वेश्चन नंबर 10, 110वां क्वेश्चन पूछा है, पीछे पीछे चलने वाला वाक्यांश के लिए एक शब्द है, तो 10 का राइट आंसर है विकल्प नंबर बी अनुगामी। क्वेश्चन नंबर 11 है, संधि के तीन भेद होते हैं, स्वर संधि, खालिस्तान संधि और खालिस्तान संधि। बताइए संधि के तीन भेद होते हैं, ये तो सभी के लिए पता है, स्वर संधि, खालिस्तान संधि और खालिस्तान संधि। तो आपका सही आंसर है 11 का विकल्प नंबर एक यानी कि व्यंजन संधि और विसर्ग संधि, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। क्वेश्चन नंबर 112 है, इति धन आदि बराबर इत्यादि में कौन सी संधि है? इत्यादि में आपके लिए संधि का चयन करना है तो 112 का राइट आंसर है इत्यादि में आपको हो जाएगी यण संधि, यण यानी कि विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर। समास के पदों को अलग करने को क्या कहा जाता है? विच्छेद, विग्रह, बदला, विभक्ति। तो सभी के लिए पता है समास के जो पदों को अलग करने को कहा जाता है क्या कहा जाता है? तो तेरह का राइट आंसर सी विग्रह, विग्रह यानी कि विकल्प नंबर सी राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 114 है, राजकुमार में कौन सा समास है? राजकुमार में समास का चयन करना है, क्वेश्चन नंबर 114 है और 114 का सही आंसर है, इसमें समास का चयन करना है तो तत्पुरुष आपका राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर है 115 है, 115 जो क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया है, कौन सा वाक्य संयुक्त वाक्य का उदाहरण है? देखिए यहाँ पर क्या होगा सही आंसर, कौन सा वह वाक्य है जो संयुक्त वाक्य का उदाहरण है? तो 115 का सही आंसर है आपका विकल्प नंबर आपका सी, वह आया और गया। ये जो है संयुक्त वाक्य का उदाहरण, वह आया और गया। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर पूछा गया है 116, निम्नलिखित विकल्पों यहाँ से शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। शुद्ध वाक्य का चयन करना है क्वेश्चन नंबर 116 में, तो 116 का सही आंसर है मैंने तीन कुर्सियां खरीदी, ये जो है आपका शुद्ध वाक्य होगा, विकल्प नंबर एक आपका राइट आंसर है 16 का। क्वेश्चन नंबर 17 क्या पूछा है, आप निसंकोच चले आओ, आप निसंकोच चले जाओ, इस वाक्य की त्रुटि सुधारने के लिए निम्न में से सही वाक्य छांटिए। यहाँ पर आपके लिए सही वाक्य छांटना है तो बताइए।
आप निसंकोच चले जाओ, इसका जो है शुद्ध करना है इस वाक्य को, तो सत्रह का राइट आंसर एक, तुम निसंकोच चले जाइए, तुम निसंकोच चले जाइए, विकल्प नंबर एक राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर है आपका यहाँ पर आपका अठारह क्या दिया गया है, सॉरी यहाँ पर 117 का सही आंसर है, क्या है 117 का सी राइट आंसर है 117 का सी, यानी कि आप निसंकोच चले जाइए, आप निसंकोच चले जाइए, सी राइट आंसर। 118 दिया है, सहृदय की अवधारणा किस संप्रदाय से संबंधित है? सहृदय की अवधारणा किस संप्रदाय से संबंधित है? तो 18 का राइट आंसर है विकल्प नंबर सी, यानी कि रस, रस आपका राइट आंसर। करुण रस का स्थायी भाव क्या है? ये तो बहुत ही सरल क्वेश्चन है, करुण रस का स्थायी भाव बताना है, तो आपका सही आंसर है, तो क्या होगा राइट आंसर बताइए, महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है शोक, आपका राइट आंसर बिल्कुल सही, करुण का शोक राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 120 है, चरण में वर्णों की संख्या कम से कम जो है कम से अधिक के आधार पर इन वर्णिक छंदों का सही अनुक्रम कौन सा है? कम से अधिक यहाँ पर बताना है, चरण, चरण में वर्णों की संख्या के आधार पर इन वर्णिक छंदों का सही अनुक्रम कौन सा है? तो 120 में सही अनुक्रम बताना है। तो इंद्र वज्रा, वसंत, वसंत तिलका और मदा, मंदा कांता और शार्दूल और विक्रीडित, ये जो है आपका डी राइट आंसर यहाँ पर होगा 120 का। क्वेश्चन नंबर 121 क्या दिया गया है? अवधि शिला का ओर पर था गरुभार, तिल तिल काट रही थी दृग जलधार। इस उद्धरण में प्रयुक्त छंद कौन सा है? इसमें छंद दोहा बरवैया सोरठा गीतिका 121 का सही आंसर का चयन करना है और 121 का आपका राइट आंसर है सी, यानी कि इसमें बरवैया है। भाषा में शब्द और अर्थ की दृष्टि से सौंदर्य उत्पन्न करता है, को, कौन, कौन इसमें सौंदर्य उत्पन्न करता है? भाषा में शब्द और अर्थ की दृष्टि से। तो 122 का सही आंसर है, सभी के लिए पता है। यहाँ पर सौंदर्य की बात चल रही, सौंदर्य उत्पन्न करता है तो अलंकार कौन करता है? अलंकार आपका सही आंसर है 22 का बी। क्वेश्चन नंबर 23, 123वां क्वेश्चन दिया गया है, इनमें से कौन सा अर्थ अलंकार का भेद नहीं है? देखिए नहीं पूछा है आपसे, यहाँ पर नहीं है, तो 123 का सही आंसर बताइए। अर्थ अलंकार का भेद नहीं है, उपमा, रूपक, अतिशयोक्ति या यमक, तो यमक आपका सही आंसर। क्वेश्चन नंबर 124 पूछा है, व्यापार में ज्यादा धन लगाए कि सीख न मानकर राजन ने अपने पैरों पर आप ही कुल्हाड़ी मार ली। तो यहाँ पर बताइए कष्ट सहना, इसका आपके लिए क्या है अर्थ बताना है, यानी कि ये जो है इसका अर्थ क्या होगा? कष्ट सहना, अपना नुकसान खुद करना, बीमारी बुलाना या काम करते नुकसान होना। तो यहाँ पर अपने पैरों पर आप ही कुल्हाड़ी मार ली, तो इसका अर्थ क्या होगा? तो आपका यहाँ पर मुहावरे लोकोक्ति जैसा दिया गया है ये, तो आपका यहाँ पर सही आंसर होगा इसका चौबीस का आपका राइट आंसर है विकल्प नंबर बी, यानी कि अपना नुकसान खुद करना। क्वेश्चन नंबर है आपका 125 कि आंख ना दीदा काले कसीदा लोकोक्ति है ये, और इसका जो अर्थ होगा वह क्या होगा? आंख ना दीदा, आंख ना दीदा काले कसीदा लोकोक्ति का अर्थ क्या होगा? तो 125 का सही आंसर है आपका योग्यता न रहने पर भी काम करने की सैखी भरना, ये जो है आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 126 है कि हिंदी भाषा का प्रथम प्रमाणिक ग्रंथ कौन सा है? सत सही है, पृथ्वीराज रासो, रामलला नहचू या आल्हा ऊदल। तो आपका 126 का जो सही आंसर होगा वह आपका 126 का सी पृथ्वीराज रासो। सूरदास के गुरु थे, सभी के लिए पता है सूरदास के जो गुरु थे वह कौन थे? तो 27 का आपका सी राइट आंसर है वल्लभाचार्य। हल्दी घाटी के रचनाकार कौन है? ये भी आपका क्वेश्चन महत्वपूर्ण है। और हल्दी घाटी के जो रचनाकार हैं 28 का राइट आंसर होगा श्याम नारायण पांडे। श्याम नारायण पांडे आपका सही आंसर है। मधुशाला किसके द्वारा रचित है? तो मधुशाला पूछा है तो मधुशाला महादेवी वर्मा, हरिवंश राय बच्चन, मैथिली शरण गुप्त, सुमित्रा नंदन पंत। तो उनतीस का सही आंसर होगा मधुशाला हरिवंश हरिवंश राय बच्चन, बिल्कुल सही। विकल्प नंबर सी राइट आंसर होगा उनतीस का। इनमें से कौन सी रचना ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित नहीं है? तो बताइए, नहीं है पूछा है आपसे, तो यामा, बुनी हुई रस्सी, चिदम्बरा या उर्वशी। तो कौन सी रचना जो ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित नहीं है? तो तीस का सी यानी कि बुनी हुई रस्सी। क्वेश्चन नंबर है आपका इकतीस, एक सौ इकतीसवां क्वेश्चन आपसे पूछा है सन उन्नीस सौ चौहत्तर में साहित्य अकादमी पुरस्कार से मंगल सिंह सुमन की रचना मिट्टी की बारात किस विधा की कृति है? देखिए ये जो है अगर आपसे पूछा जाता है यहाँ पर मिट्टी की बारात के लिए जो है इस पर कौन सा पुरस्कार मिला? तो साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला। अगर पूछा जाए मिट्टी की बारात पर साहित्य अकादमी पुरस्कार कब मिला? तो उन्नीस सौ चौहत्तर में मिला। और अब पूछा है आपसे यहाँ पर जो मिट्टी की बारात ये रचना है किसकी है? शिव मंगल सिंह सुमन की है। ये किस विधा की है? उपन्यास, नाटक, काव्य, कथा, इस प्रकार। तो आपका सही आंसर होगा इकतीस का बी यानी कि काव्य है ये, काव्य बी राइट आंसर है, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर बत्तीस, इनमें से कौन सी रचना प्रसिद्ध कथाकार मनु भंडारी की नहीं है? यही सच है, नया नौकरी, अकेली या पिंजरे की उड़ान। तो आपका सही आंसर है यहाँ पर बत्तीस का विकल्प नंबर पिंजरे की उड़ान डी राइट आंसर है, बिल्कुल सही डी राइट आंसर है। जंगल जहां शुरू होता है उपन्यास की रचयिता कौन है? जंगल जहां शुरू होता है भीष्म साहनी, राजेंद्र यादव, नरेंद्र कोहली या संजीव। तो क्वेश्चन नंबर 133 का आपका जो सही आंसर है जंगल जहां शुरू होता है उपन्यास के जो रचयिता हैं, 133 का सही आंसर होगा विकल्प नंबर सी राजेंद्र यादव। राजेंद्र यादव आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 134 है, पचपन खंबे लाल दीवार की लेखिका हैं। पचपन खंबे लाल दीवारें की लेखिका पूछा है आपसे यहाँ पर, तो यहाँ पर निरुपमा सेवती है या मनु भंडारी, कृष्णा सोबती या उषा प्रियंवदा। तो चौंतीस का सही आंसर है आपका उषा प्रियंवदा। उषा प्रियंवदा विकल्प नंबर सी आपका राइट आंसर होगा। भारतेंदु हरिश्चंद्र का कौन सा नाटक बंगला भाषा से अनुदित है? तो विद्या सुंदर, चंद्रावली, हिंदी नई चाल में ढली, कवि बचन सुधा। तो क्वेश्चन नंबर 135, भारतेंदु हरिश्चंद्र का कौन सा नाटक बंगला भाषा से अनुदित है? तो 135 का सही आंसर होगा 135 का विकल्प नंबर एक विद्या सुंदर। विद्या सुंदर राइट आंसर है। एक सौ छत्तीसवां क्वेश्चन है, रेशमी टाई एकांकी संग्रह के जो रचयिता हैं वह कौन है? रेशमी टाई एकांकी संग्रह की रचयिता आपसे पूछा है, तो 36 का राइट आंसर है आपका क्या होगा राइट आंसर? राम कुमार वर्मा। 36 का B Ram Kumar Verma right answer है। सबसे पहली आत्मकथा हिंदी में किसने लिखी है? श्याम सुंदर दास, राधा कृष्णन, महावीर प्रसाद द्विवेदी, जवाहरलाल नेहरू। किसने लिखी है आत्मकथा सबसे पहले हिंदी में? तो सैंतीस का राइट आंसर है श्याम सुंदर दास। विकल्प नंबर सी आपका राइट आंसर होगा श्याम सुंदर दास। अपनी वापसी कहानी संग्रह किसका है ये आपके लिए बताना है। अपनी वापसी, तो यहाँ पर अपनी वापसी कहानी संग्रह किसका है? तो आपका राइट आंसर है क्या है 138 का, 138 का चित्रा मुदगल आपका यहाँ पर राइट आंसर है। विकल्प नंबर बी राइट आंसर होगा। मिर्जा गालिब किस शासक के दरबारी कवि रहे थे? मिर्जा गालिब जो थे ये किस शासक के दरबारी कवि रहे थे? तो क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतालीस का सही आंसर बताना है और एक सौ उनतालीस का आपका राइट आंसर है क्या है उनतालीस का? तो आपका यहाँ पर मिर्जा गालिब पूछा है ये किस दरबारी के कवि थे, किस शासक के दरबारी कवि थे? तो उनतालीस का ए राइट आंसर होगा बहादुर शाह जफर। अभिज्ञान शकुंतलम का हिंदी में प्रसिद्ध अनुवाद किसने किया था? तो क्वेश्चन नंबर 140 का सही आंसर, इसका जो हिंदी में अनुवाद किया था अभिज्ञान शकुंतलम का वह किसने किया था? तो वह किया था राजा लक्ष्मण सिंह ने। किसने? राजा लक्ष्मण सिंह। क्वेश्चन नंबर 141 है, स्वर्ग की झलक व अंधी गली के लेखक इनमें से कौन है? तो 141वां क्वेश्चन है और ये तो बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। स्वर्ग की झलक और अंधी गली के लेखक इनमें से कौन है?
इकतालीस का ये राइट आंसर होगा उपेंद्रनाथ अश्क। क्वेश्चन नंबर है आपका यहाँ पर बयालीस, मुझे चांद चाहिए कि रचनाकार कौन है? मुझे चांद चाहिए ये, ये आपके लिए बताना है इसके रचनाकार कौन है? तो मुझे चांद चाहिए सुरेंद्र वर्मा। कौन? सुरेंद्र वर्मा आपका सही आंसर होगा। सुकुल की बीबी किसकी रचना है? सुकुल की बीवी ये किसकी रचना है ये आपके लिए बताना है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। और तैतालीस का सही आंसर है सी यानी कि निराला। संस्कृति के चार अध्याय किसकी रचना है? संस्कृति के चार अध्याय ये रचना बताना है किसकी रचना है? तो आपका यहाँ पर सही आंसर होगा एक सौ चवालीस का राइट आंसर है संस्कृति के चार अध्याय दिनकर। क्वेश्चन नंबर है आपका पैंतालीस, प्रकाशन वर्ष के अनुसार सही अवरोही क्रम कौन सा है? तो प्रकाशन वर्ष के अनुसार बताना है, तो प्रकाशन वर्ष के अनुसार तो आपका होगा यहाँ पर राइट आंसर संध्या गीत, नीरजा, रश्मि और निहार, ये जो है आपका सही आंसर होगा विकल्प नंबर एक। यहाँ पर आपका दिया गया है कि गद्यांश को पढ़कर यहाँ पर आपके लिए जो है सही उत्तर यहाँ पर बताने होंगे। तो ये गद्यांश दिए गए हैं पाँच नंबर के, आपके गद्यांश में ऐसे यहाँ पर पढ़कर बताने होते हैं। तो यहाँ पर बहुत बड़े बड़े गद्यांश दिए गए हैं तो यहाँ पर टाइम लग जाएगा। तो इस प्रकार ये जो पांच क्वेश्चन है वह छोड़ दिए हैं। तो सभी लोग वीडियो को लाइक कर लें, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसी तरह के बहुत सारे वीडियो आने वाले हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें, वीडियो को शेयर करें। तो आज का वीडियो, आज के वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और सभी के लिए जय हिंद।